Hey guys, Anshul here. So guys, आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक्टिवा 125 और एक्टिवा 6G के बीच में डिफरेंस क्या क्या आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं टायर्स से, ओके। इसमें आपको 12 इंचेस का टायर सामने और 10 इंचेस का टायर पीछे मिलता है और आपको एक्टिवा 6G में भी 12 इंचेस का टायर सामने और आपको 10 इंचेस का टायर पीछे मिलता है। बट आपको एक चीज़ देखने को मिलती होगी कि इसमें इस एलॉयज़ प्रोवाइड किए गए हैं, लेकिन एक्टिवा 6G के दोनों ही वेरिएंट में, चाहे वो स्टैंडर्ड हो चाहे वो डिलक्स हो, उसमें आपको स्टील व्हील्स ही प्रोवाइड किए गए हैं। ये एक्टिवा 125 का एलॉय वेरिएंट है, इसलिए इसमें आपको डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलता है। और आपको Activa 125 BS6 के डिलक्स वेरिएंट में आपको डिस्क ब्रेक और आइडल स्टार्ट स्टॉप फीचर्स जैसे दो फीचर एक्स्ट्रा देखने को आपको मिल जाते हैं। सेकंड बात करते हैं हेडलाइट की, तो एक्टिवा 6G के स्टैंडर्ड और डिलक्स वेरिएंट में आपको, अगर आप डिलक्स वेरिएंट में जाते हैं वहाँ आपको एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाती है, बट अगर आप इसके स्टैंडर्ड वेरिएंट में जाते हैं तो आपको इसमें हेडलाइट देखने को, एलईडी हेडलाइट देखने को नहीं मिलती। वहाँ आपको प्योर हेलोजन बल्ब्स प्रोवाइड किए जाते हैं। बट आपको Activa six, Activa one twenty five में आपको इसमें स्टैंडर्ड वेरिएंट में आपको हेलोजन बल्ब्स मिलते हैं, बट इसके एलॉयज़ में और इसके डिलक्स वेरिएंट में आपको LED headlamps with LED, sorry LED lights with LED DRLs देखने को मिल जाते हैं। थर्ड बात करें अगर मीटर की, तो इसमें आपको डिजिटल मीटर देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस प्रकार से होता है, ये देखिए। बट आपको एक्टिवा 6G के दोनों ही वेरिएंट में, चाहे वो स्टैंडर्ड हो चाहे वो डिलक्स हो, उसमें आपको डिजिटल मीटर देखने को नहीं मिलता है, उसमें आपको खाली एनालॉग मीटर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं स्टोरेज ऑप्शंस की, तो इसमें आपको एक्टिवा 125 में स्टोरेज ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे कैरिंग हुक जो यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पर भी कैरिंग हुक एक्टिवा 6G में मिलता है दोनों ही वेरिएंट में। और यहाँ का कैरिंग हुक यहाँ पर भी जो आपको कैरिंग हुक प्रोवाइड किया गया है, यहाँ भी आपको एक्टिवा 6G के दोनों ही वेरिएंट में प्रोवाइड कर दिया जाता है। अब बात करते हैं एक्सटर्नल फ्यूल लिड ओपनर की। जैसे कि इसमें एक्सटर्नल फ्यूल लिड ओपनर बाहर से है, वैसे ही आपको एक्टिवा 6G के दोनों ही वेरिएंट्स में, चाहे वो स्टैंडर्ड हो चाहे वो डिलक्स हो, उसमें आपको बाहर से फ्यूल लिड ओपनर मिल जाता है। नेक्स्ट बात करें अगर गाड़ी के लेंथ, विड्थ और हाइट की, तो उसमें आपको काफ़ी ड्रास्टिक चेंजेस देखने को मिलता है। अगर बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की, तो एक्टिवा 125 में आपको 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है, बट वहीं अगर एक्टिवा 6G की बात की जाए तो वहाँ आपको 171 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। अब बात की जाए अगर Activa one five B S six की, तो इसकी लेंथ आपको मिलती है 1850 mm और विड्थ मिलती है आपको 707 mm, हाइट मिलती है 1170 mm और व्हील बेस मिलता है 1260 mm, ठीक है ना। और अगर कलर ऑप्शंस की बात की जाए तो इसमें आपको चार कलर ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, बट वहीं अगर एक्टिवा 6G की बात की जाए तो वहाँ आपको आठ कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। और एक्टिवा सिक्स जी को 20 साल हो चुके हैं, इसलिए उसने एनिवर्सरी एडिशन भी लॉन्च की है। एनिवर्सरी एडिशन की फ़ोटोज़ मैं आपसे अभी शेयर कर रहा हूँ। ये हैं कुछ एनिवर्सरी एडिशंस की फ़ोटोज़ तो एक्टिवा सिक्स जी ने जो कि लॉन्च की है, ठीक है? एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव की जो A R A R A I mileage है, जो कंपनी क्लेम करती है, वो है साठ किलोमीटर सॉरी पचास किलोमीटर पर लीटर, जो कि उससे बहुत ज़्यादा कम है। और एक्टिवा सिक्स जी के जो कंपनी माइलेज क्लेम करती है, वो है आपकी पचास किलोमीटर पर लीटर, ओके? अब अगर नेक्स्ट बात की जाए, जो कि है अपने इंजन इंजन ऑप्शंस की, ओके? तो अगर आप इंजन ऑप्शंस की देखे, देखने की तरफ जाएँ तो आपको उसमें एक्टिवा सिक्स जी में 109.51 सीसी का बी एस सिक्स इंजन देखने को मिलता है, जो कि 7.68 बी एच पी की पावर और 8.79 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रोवाइड करता है। और वहीं अगर इसमें देखा जाए तो इस वाले वेरिएंट में आपको मिलता है, अगर इस वेरिएंट की बात है वन ट्वेंटी फोर सी सी का आपको इसमें इंजन देखने को मिल जाता है। दोनों ही टायर्स आपको ट्यूबलेस मिलते हैं, दोनों ही दोनों ही मॉडल्स में, चाहे वो एक्टिवा सिक्स जी हो चाहे वो एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव हो, दोनों ट्यूबलेस और दोनों आगे के बारह और पीछे के दस इंच देखने को मिल जाते हैं। अगर ब्रेकिंग की बात की जाए तो ये वेरिएंट एलॉय वेरिएंट है, तो इसमें आपको डिस्क ब्रेक देखने का ऑप्शन नहीं मिलता है। बट आप इसके 125 सीसी के डिलक्स वेरिएंट में जाएंगे तो वहाँ आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन एक्टिवा सिक्स जी के दोनों ही वेरिएंट में, चाहे वो डिलक्स हो चाहे वो स्टैंडर्ड हो, आपको कहीं पे भी डिस्क ब्रेक देखने का ऑप्शन नहीं मिलता है और दोनों में ही आपको स्टील व्हील्स प्रोवाइड किए जाते हैं। बट आपको टेंशन नहीं की जरूरत दोनों ही वेरिएंट में, चाहे वो मेरा वेरिएंट हो चाहे वो आपका एक्टिवा सिक्स जी का वेरिएंट हो, दोनों में ही आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम यानी कि सी बी एस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सस्पेंशन की बात की जाए तो यहाँ पे फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सिस्टम मिलता है दोनों ही वेरिएंट्स में, चाहे 125 हो चाहे वो 110 हो। और रियर में आपको three step adjustable spring loaded hydraulic suspension मिलता है, चाहे वो सिक्स जी हो चाहे वो 125 हो, ठीक है। अगर मेन बात प्राइसिंग की जाए तो 125 का स्टैंडर्ड वेरिएंट है तिहत्तर हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये और वहीं अगर एक्टिवा सिक्स जी की बात की जाए स्टैंडर्ड वेरिएंट वो है सड़सठ हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये। अगर बात की जाए तो इसके एलॉय वेरिएंट की तो वो है छिहत्तर हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये और उसका सिक्स जी का एनिवर्सरी एनिवर्सरी एडिशन है उसका sixty nine thousand four hundred sixty one rupees. और इसका डिस्क ब्रेक अगर 125 के डिस्क ब्रेक की बात की जाए तो उसका वेरिएंट है अस्सी हज़ार चार सौ तीस रुपये, एक्स शोरूम कीमत बता रहा हूँ आपको सबकी। और वहीं अगर एक्टिवा सिक्स जी के डिलक्स में जाया जाए तो वहाँ पे आपको sixty nine thousand five hundred forty four rupees देखने को मिल जाएगा। और उस उसी का डिलक्स वेरिएंट एनिवर्सरी एडिशन का डिलक्स वेरिएंट आपको देखने को मिलता है seventy one thousand eighty nine rupees का। तो ये है प्राइस, प्राइसिंग के मामले में ये है इसकी कुछ <clears throat> चीज़ें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था।
अच्छा, अगर मैं इसकी एक्टिवा सिक्स जी की अगर मैं आपको हाइट हाइट के बारे में बताऊं तो लेंथ अठारह सौ तैंतीस एम एम मिलती है, विड्थ आपको छः सौ संतानवे मिलीमीटर मिलता है, हाइट आपको एक सौ ग्यारह सौ छप्पन मिलीमीटर देखने को मिलती है, व्हील बेस आपको एक सौ बारह साठ एम एम का देखने को मिलता है, सीट हाइट छः सौ बानवे मिलीमीटर की देखने को मिल जाती है। और इसमें आपको हमेशा फुल एनालॉग मीटर देखने को मिलता है। इसमें आपको एक्टिवा सिक्स जी में ये जो मैंने बताया है आपको हाइट एडजस्टमेंट के बारे में, वो सारे एक्टिवा सिक्स जी के बारे में ही हैं। और गाड़ी की हाइट और एक्टिवा सिक्स जी की अगर मैं मेन बात करूँ तो एक्टिवा सिक्स जी का फ्रंट से जो लुक आपको देखने को मिलता है, जो यहाँ पे एयर कर्टेन्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, उसमें ज़रा सा भी चेंज नहीं किया गया, बस हल्का सा आपको कटिंग में देखने को, हल्के जहाँ पे जो आपको कट्स देखने को मिलते हैं, बस उसमें ही हल्का सा माइनर चेंज है, बाकी आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता है। आठ कलर ऑप्शंस में एक्टिवा सिक्स जी आपको प्रोवाइड की जाती है और चार कलर ऑप्शंस में आपको एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव देखने को मिल जाती है। तो यही कुछ था एक्टिवा वन ट्वेंटी फाइव और एक्टिवा सिक्स जी के बीच का डिफरेंस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching, love you all guys.